श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव। महादेव जी की कृपा आप सभी पर बनी रहे, यही मैं महादेव जी से कामना करती हूँ। तो आ गया है वो वाला दिन जो तीज का दिन होता है। साल की सबसे बड़ी तीज, आप चाहे किसी भी तीज का उपाय करें या ना करें, कोई भी व्रत करें या ना करें, लेकिन हरतालिका तीज के दिन किया हुआ कोई भी कार्य आपके जीवन की सारी मनोकामना को पूर्ण करता है, जीवन की सभी समस्याओं को दूर करता है। ये जो तीज होती है, पूज्य गुरु जी हमेशा उसका वर्णन अपनी कथाओं में करते रहते हैं। सबसे बड़ी जो तीज होती है वो साल की हरतालिका तीज होती है। इस दिन पर किया हुआ सारे उपाय का फल आपको ज़रूर प्राप्त होता है। अगर आपकी कोई मनोकामना है, तकलीफ़ है, आपके जीवन का किसी भी तरह की कोई समस्या है जो दूर नहीं हो रही है, छोटा सा उपाय कीजिएगा हरतालिका तीज के दिन। एक गांठ वाला उपाय, जितनी जितनी भी माताएं बहनें, चाहे वो अपनी सुहागन है या कुंवारी हो, वो भी इस उपाय को कर सकती है। इस उपाय के लिए आपको एक लाल कपड़ा लेना है, एक पीला कपड़ा लेना है। तो कैसे करना है इस उपाय को अच्छे से सुनना, पूज्य गुरु जी की कथा से सुनकर अच्छे से इस उपाय को समझाने का प्रयास करूंगी। पूरा वीडियो ज़रूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये उपाय उन लोगों के लिए है कि अगर आपको अपने पति का साथ चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि पति पत्नी का प्रेम हमेशा बना रहे, आप चाहते हैं कि आप हमेशा साथ रहे, इस उपाय से आपका दाम्पत्य जीवन सुखी रहेगा। तो ध्यान से सुनना, समझने की कोशिश करना। इस वाले उपाय के लिए चाहिए होगा आपको एक पीला कपड़ा और एक लाल कपड़ा। तो एक जो लाल कपड़ा होगा वो होगा माता गौरा के लिए और एक जो पीला कपड़ा होगा वो होगा महादेव जी के लिए, मतलब शिवलिंग के लिए। तो दो कपड़े ले लेना है आपको, एक लाल कपड़ा लेना है, एक पीला कपड़ा लेना है। साथ ही साथ आपको लेने होंगे चावल के दाने। तो कितने चावल के दाने लेने हैं? मात्र सात चावल के दाने आपको लेने हैं, जो कहीं से भी खंडित नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ आपको लेने होंगे गेहूं के दाने। गेहूं के दाने बहुत ही ज़्यादा धन्य धान्य की पूर्ति के लिए होते हैं, आपके दाम्पत्य जीवन सुखमय होता है। आपको लेने होंगे कितने भी आप गेहूं के दाने ले सकते हैं, सात, ग्यारह, इक्कीस, कितने भी गेहूं के दाने ले सकते हैं। लक्ष्मी माता के तौर पर आपको एक सिक्का लेना होगा। कितने का भी सिक्का आप ले सकते हैं, एक का, दो का, पाँच का, कितना भी आप सिक्का ले सकते हैं। कोई भी एक सिक्का आपको ले लेना है। हरतालिका तीज के दिन सुबह के समय अगर इस उपाय को आप कर सकते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा फल प्राप्त होगा। शिवलिंग के पास जाकर उत्तर दिशा की ओर फेस करके बैठ जाना है। सबसे पहले जो भी आपको पूजन अर्चन करना है, पूजन अर्चन करने के बाद आपको शिवलिंग का क्या करना है, पूजन अर्चन करके आपको ऐसे मंदिर में जाना है जहां शंकर भगवान के साथ माता गौरा भी हो। तो सबसे पहले आपको लाल कपड़ा लेकर आपको माता गौरा के उड़ा देना है और जो पीला कपड़ा आपने लिया है वो आपको महादेव जी को उड़ा देना है। और दोनों को कपड़ा उड़ा देने के बाद कपड़े की किनोर को पकड़कर आपको गठबंधन करना है, मतलब उस दोनों कपड़े की किनोर को पकड़कर आपको गांठ बांध देनी है। तो जब भी आप इन दोनों कपड़ों की गांठ लगाओगे तो इसमें कुछ ना कुछ रखना होता है। तो वो आपने जो सात चावल के दाने लिए हैं और जो आपने सात गेहूं के दाने लिए हैं और जो आपने एक सिक्का लिया है उसे आपको इस कपड़े की गांठ बांधने से पहले इसमें रख देना होगा। रखने के बाद आपको गांठ लगानी है। गांठ लगाने के बाद अपने हाथों को पसार कर, झोली पसार कर भोले बाबा से चाहे कुछ भी मांग लेना, चाहे कुछ भी आप भोले बाबा से मांग लेना। जो भी व्यक्ति माता पार्वती और शंकर भगवान का इस तरह से मिलन करवा देता है, भोले बाबा उनकी हर मनोकामना पूर्ण करते हैं। हाथ जोड़कर प्रार्थना करना, भगवान के सामने झोली पसार कर भगवान से प्रार्थना करना। प्रार्थना करने के बाद इन दोनों कपड़ों को गांठ बंधे हुआ कपड़ा अपने घर पर रख लेना और इसी के प्रभाव से आपके घर में कितनी खुशहाली आती है, आपका दाम्पत्य जीवन कितना सुखमय हो जाता है, आप खुद देख लेना। मात्र हरतालिका तीज के दिन इस उपाय को ज़रूर करिएगा। हर हर महादेव, जय श्री महाकाल।